अबे यार आज ये जॉब लगनी ना बहुत ज़रूरी है।
हाँ यार Prince.
और ये जॉब नहीं लगी ना बड़ी परेशानी हो जाएगी यार।
अरे Prince वो देख, अबे यार उसके पास कितने सारे पैसे रखे हुए हैं, दो हजार हजार के नोट कितने सारे उसके पास।
सही कह सही कह रही यार तू। और यहाँ तो कोई आसपास दिखाई भी नहीं दे रहा। एक काम करे क्या, पैसे उठा लेते हैं। <laughs> वैसे भी अंधा है वो, उसे दिखाई भी नहीं देगा और हमारे पास पैसे भी आ जाएंगे यार।
हाँ यार Prince तू सही बोल रहा है, हम दोनों को वैसे भी पैसे की बहुत ज्यादा नीड है।
यार वैसे भी बहुत ज़्यादा तंगी चल रही है और बिना पैसे की तो यार कोई इंटरव्यू में पास भी नहीं करता। ये पैसे लेके ना किसी को घूस भी दे सकते हैं हम, और शायद घूस देने के बाद हमें जॉब भी मिल जाए।
हाँ यार Prince तू ना एकदम सही बोल रहा है, अगर ये सारे पैसे हमारे पास आ गए ना तो ये हम सारे पैसों का एंजॉय करेंगे, पार्टी करेंगे, नाइट में क्लब वगैरह चलेंगे। और वैसे भी इसको क्या पता चल रहा है।
हाँ सही कह रही है।
ए भगवान, आज तो नौकरी दिलवा दियो, बहुत दिन से ट्राई कर रहा हूँ। ए भगवान, इतने सारे पैसे, क्या करूँ इसका? इससे तो मेरी माँ का इलाज हो जाएगा। क्या करूँ, दूँ या नहीं? नहीं, ये किसी के हक के पैसे हैं, दे देता हूँ। हेलो सर, सर ये आपके पैसे गिर गए थे वहाँ पे।
अच्छा, तुम्हारे को ये पैसे मिल गए थे तो तुम इसको रख भी तो सकते थे। वैसे पैसे लौटाने का रीज़न?
सर इसमें रीज़न की क्या बात है, ये आपके हक के पैसे हैं, आपको मिलने चाहिए। और वैसे भी ऊपर वाले हमें दो वक्त की रोटी दे रहे हैं, वही बहुत है।
काफ़ी अच्छी सोच है तुम्हारी, अपनी सोच को ना तुम ऐसे ही रखना, काफ़ी आगे तक जाओगे तुम।
Thank you so much sir.
कहीं जा रहे हो तुम?
सर हाँ, आज मेरा बहुत इंपॉर्टेंट इंटरव्यू है।
अच्छा चलो, best of luck।
Thank you so much.
Prince यार अभी तो ऑफिस जाने में बहुत ही ज्यादा टाइम है।
हाँ यार, अरे वैसे जो हमने पैसे वहां से उठाए थे वो चेक करना, वो कितने पैसे थे।
अरे हाँ यार तूने सही बोला यार, ये तो कम से कम एक लाख रुपए तक लग रहे हैं मुझे, दो दो हजार के नोट है सारे। Prince जल्दी उठा ले।
अरे वाह यार, आज तो लॉटरी पे लॉटरी लग रही है।
अबे यार, अरे यार ये कितना पागल था Prince यार, देखिए इतने सारे पैसे गिरा के चले गया।
अरे यार सही है ना यार, हमें क्या करना है यार उससे, हमारी तो लॉटरी पे लॉटरी लग रही है। और सही तो है यार, हमारे काम इंटरव्यू में भी आ जाएंगे वो पैसे और पार्टी वगैरह में भी आ जाएंगे। चल यार jasmit चलते हैं, अगर उस बंदे को पता चल गया ना कि उसके पैसे गिर गए, वो फिर वापस आएगा और फिर वो पैसे भी ले लेगा, तो इससे अच्छा अपना पहले ही निकल लेते हैं।
हाँ Prince चल
चल चल चल।
चल चल Prince जल्दी चल। यार बस आज जॉब के इंटरव्यू में सिलेक्शन हो जाए बस।
हाँ यार मैं भी यही सोच रहा हूँ, हो ही जाए कैसे ना कैसे करके।
हाँ
एक्सक्यूज मी, क्या जॉब के इंटरव्यू यहीं पे हो रहे हैं?
हाँ जॉब के इंटरव्यू तो यही हो रहे हैं, पर तुम दोगे क्या इंटरव्यू?
मैंने भी अप्लाई किया था जॉब के लिए।
यार या तो हम गलत आए हैं या फिर ये गलत आया है, इसको देख के लग नहीं रहा कि ये इंटरव्यू दे भी पाएगा।
हाँ तुम सही कह रहे हो Prince.
वैसे jasmit मानना पड़ेगा इसके कॉन्फिडेंस को जो ये यहाँ इंटरव्यू देने आया है। वैसे तू ना एक काम कर, वो पैसे दियो, ये है दो हज़ार रुपये का नोट, और पकड़, जो तेरा आने जाने का किराया लगा है ना, और जो तेरे पूरे दिन की दिहाड़ी होती है ना, उसमें जितना तेरा खर्चा हो ना वो निकाल लियो। उसके बाद भी ना तेरे पास पैसे बच जाएंगे, और जो पैसे बच जाए ना वो पैसे रख लियो।
हाँ Prince तुम ना सही कह रहे हो। हाँ भाई ले ले पैसे, वैसे भी इसकी शक्ल देख के लगता है इसने कभी दो हजार का नोट देखा होगा।
<laughs> सही बोल रही है तू।
मैं यहाँ पर इंटरव्यू देने आया हूँ। मैं रिजेक्ट हूँ या सिलेक्ट, मुझे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मैं इंटरव्यू दे के जाऊँगा।
सर आपको अंदर बुला रहे हैं।
सर आपकी कंपनी को मेरे जैसे एम्प्लॉय चाहिए, क्योंकि मैं चीज़ें बहुत इजीली मैनेज कर लेता हूँ।
सर मुझे इस पोस्ट का चार साल का एक्सपीरियंस है और मुझे पता है इस कंपनी को कैसे रन करना है।
मुझे नहीं लगता कि तुम दोनों को कंपनी ग्रो करना आता होगा, पर हाँ तुम दोनों को बखूबी पता है कि अपने आप को कैसे ग्रो करना है, चाहे उसके लिए तुम्हारे को अपना ईमान तक क्यों ना बेचना पड़ जाए।
ये क्या कह रहे हैं सर आप?
चलो मान लो अगर तुम दोनों में से मैंने किसी को मैनेजर बना दिया अपनी कंपनी का, तो अगर किसी दूसरी कंपनी ने आके तुम्हारे को मेरे से बेटर पैसों का ऑफर दिया, तुम दोनों तो बहुत इजीली मेरी कंपनी का सीक्रेट उसे बेच दोगे।
सर ये क्या बोल रहे हो आप? हमारा ईमान बिकाऊ नहीं है और हमने तो हमेशा अपनी मेहनत का खाया है।
अच्छा, मेहनत का खाया है। तो एक बात बताओ, सुबह जिसके पैसे गिरे थे उसके पैसे लौटाए क्यों नहीं तुम दोनों ने? और वो पैसे मैंने जानबूझ के गिराए थे वहाँ पे। जब मुझे पता लगा कि तुम तीनों शॉर्ट लिस्ट हुए हो इंटरव्यू के लिए, तो मैंने तुम्हारा लॉयल्टी टेस्ट लेना चाहा और उस टेस्ट में तुम दोनों रिजेक्ट हो चुके हो और Sahil पास हो चुका है।
सॉरी सर, हमें नहीं पता था कि हमारा लॉयल्टी टेस्ट हो रहा है।
अब तो हो गया और तुम दोनों उसमें फेल भी हो चुके हो, तो you can go now. और जो तुमने वहाँ से पैसे उठाए थे उसको मेरी टेबल पे रखते जाओ। और Sahil, तुम ना मैनेजर के पोस्ट के लिए सेलेक्ट हो चुके हो।
Thank you so much sir.
और हाँ, तुम हमेशा ऐसे ही ईमानदार रहना, बहुत आगे तक जाओगे। सो हे गाइस, अगर आपने यहाँ तक वीडियो देख लिया तो मेरे अंदाजे से आपको अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।